एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ दिल से आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर। अगर आप चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना। और दोस्तों एक छोटी सी अनाउंसमेंट करनी है। जैसे आपको पता है हर संडे हम एक क्लास लेते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप उस क्लास में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक में शेयर करना, ठीक है। और शेयर करने के बाद हमारा एक चैनल है इंस्टाग्राम में वी आर स्टॉक्स करके, आप मुझे वहाँ टैग कर सकते हो या ट्विटर में टैग कर सकते हो। आप इतना काम कर दीजिए और बाकी हर संडे हम एक क्लास कंडक्ट करेंगे जिसमें आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे आप मेरे से वन ऑन वन पूछ सकते हो, ठीक है भाई। अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो भैया कर दो ना, क्यों नहीं करते हो, ठीक है। और दोस्तों अब बात करेंगे हमारे एक रुपये का डेट फ्री पेनी स्टॉक। जी हाँ दोस्तों, ये स्टॉक आपको याद होगा हमने बहुत पहले आपको रिकमेंड सजेस्ट किया था, तीस पैसे पैंतीस पैसे के आसपास। स्टॉक ने डेढ़ रुपये का हाई लगाया, ऑलमोस्ट हमें तीन सौ परसेंट की रिटर्न दी, चार सौ परसेंट के आसपास। अब स्टॉक अपने सपोर्ट के आसपास आ रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बाय करने की एडवाइस नहीं दे रहा हूँ, अगर आपको लगता है कि आपको बाय करना चाहिए तो भाई कर सकते हो, ठीक है। वैसे मैं आपको एडवाइस नहीं कर रहा हूँ कि आप बाय करो ही करो, ठीक है, क्योंकि आपका पैसा है और मेरे से ज़्यादा आपको पता होगा कि आपका पैसा कहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ठीक है भाई। तो मैं जिस स्टॉक की बात कर रहा हूँ उसके बारे में थोड़ा सा आपको बता देना चाहता हूँ। स्टॉक का नाम भी बताऊँगा, कंपनी क्या करती है वो भी बताऊँगा, लेकिन बताने से पहले थोड़ा ये हाईलाइट्स देना दे देना चाहता हूँ कि भाई ये स्टॉक मुझे लगता है अस्सी पैसे के आसपास सपोर्ट ले सकता है, ठीक है। जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ आपने नाम गैस कर लिया होगा, अगर गैस नहीं किया है तो मैं लेके चलता हूँ स्टॉक सीधा नाम की तरफ और चार्ट की तरफ। तो दोस्तों आप देख सकते हो जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम Pmc Fincorp Ltd है। एक पीएससी का ये स्टॉक है, पीएससी का पेनी स्टॉक है। करंटली स्टॉक लोअर सर्किट में जा रहा है, ठीक है। वैसे मैं आपको सलाह नहीं दे रहा हूँ बाय करने की, भाई अपने अपनी रिसर्च ऐड कर लेना, क्योंकि बाद में आप लोग मुझे बोलो सर आपने फंसा दिया फंसा दिया, क्योंकि ये स्टॉक मैंने पैंतीस पैसे चालीस पैसे के आसपास बाय करके होल्ड करा हुआ है और ये स्टॉक मुझे लगता है काफ़ी ऊपर जाएगा, ठीक है। आप खुद देख सकते हो स्टॉक ने जो हाई लगाया ऑलमोस्ट सौ रुपये का हाई लगाया था, सौ रुपये का, और मुझे लगता है ये स्टॉक आपको सौ रुपये तो नहीं दिखाएगा एटलीस्ट, लेकिन पाँच से दस रुपये के टारगेट आराम से दिखा देगा। और पाँच से दस रुपये के टारगेट में ऐसी हवा में नहीं बोल रहा हूँ कि पाँच से दस रुपये के टारगेट आएंगे। कंपनी के प्रॉफिट आए हैं बुक्स में लास्ट दिसंबर क्वार्टर में ढाई करोड़ के, ढाई करोड़ के, इसलिए बोल रहा हूँ। अभी वीडियो को अंत तक देख लेना, आपको दिखा दूंगा भाई प्रूफ के साथ, ठीक है। तो दोस्तों ये स्टॉक अब मुझे क्यों लग रहा है कि ये सपोर्ट ले सकता है, मैंने बहुत पुराने वीडियो में बोला कि पीएमसी फिनकॉर्प को अगर आपको होल्ड करना है या दोबारा एवरेज करना है, दोबारा बाय करना है, तो सबसे बेस्ट प्राइस होगा अस्सी पैसे के आसपास, ठीक है। मैंने खुद अभी तक एक रुपये की एवरेज आउट नहीं करा। इसको बोलते हैं दिमाग, इसको बोलते हैं प्राइस एक्शन, कि आपको पता होना चाहिए कि कब स्टॉक को होल्ड करना है, कब सपोर्ट में बाय करना है। सपोर्ट इसका 80 पैसे था। 80 पैसे क्यों था अब आपको बता देता हूँ, ठीक है, आप थोड़ा वेट कर सकते हो। दोस्तों देखिए ये स्टॉक ने यहाँ देख सकते हो दोस्तों, ये आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ये देख सकते हो दोस्तों, ये इक्यावन पैसे कितना है ये, हाँ ये दोस्तों देख सकते हो, ये जो एरिया, एक सेकंड है, एक सेकंड। तो दोस्तों मैं क्यों कह रहा हूँ कि स्टॉक 80 पैसे 90 पैसे का सपोर्ट ले सकता है, ठीक है। अब ये स्टॉक वहाँ प्राइस में आ रहा है तो डेफिनेटली अगर आप रडार में रख सकते हो रख लेना, प्राइस एक्शन कुछ अगर बनता है वहाँ पर तो डेफिनेटली बाय करके चल सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों 5 साल का मैंने चार्ट खोला, आपको बहुत क्लियर दिख रहा होगा कि ये स्टॉक ऑलमोस्ट 5 सालों का इसने मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिया है, 5 सालों का, देख सकते हो ये रहा, ठीक है, ये देख सकते हो। और यही एक सपोर्ट एरिया निकल के आता है जो 80 पैसे और 85 पैसे के आसपास बनता है, ठीक है। क्या पता 5 पैसे पहले ही सपोर्ट ले ले, कोई नहीं बोल सकता, ठीक है। तो भाई मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि 10 लाख क्वांटिटी बाय कर लो, मैं ये कह रहा हूँ मात्र 1500 क्वांटिटी बाय करके भूल जाओ ना, 1500 समझते हो, ठीक है। खोने के लिए कुछ भी नहीं है, मात्र आपका कितने रुपये लगेगा 1000 में, मात्र 96 रुपये शायद, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आई थिंक, या 960 रुपये आई थिंक, है ना, 960 रुपये लगेगा मात्र। अब आपकी मर्जी, अगर आप बड़ा पैसा लगाना चाहते हो तो बड़ा लगा सकते हो, लेकिन भैया बड़ा पैसा लगाने का मैंने एक तरीका बता रखा आपको, 2% ऑफ योर मंथली सैलरी। मान लो अगर एक व्यक्ति 1 लाख रुपए महीना कमाता है तो वो 2% अगर लगाता है स्टॉक में, Penny Stocks में, तो 1 लाख का 2% होता है 2000 रुपये। तो 2000 रुपये लगा दो स्टॉक में, भूल जाओ, और डेफिनेटली रिटर्न बनेगी, क्योंकि ये स्टॉक हमें 35 पैसे से रिटर्न देके जा रहा है, 35 पैसे से, ठीक है। यहाँ देख सकते हो ये रहा, ठीक है, यहाँ देख सकते हो ये रहा, 30 पैसे का लो लगाया था और 35 पैसे में मैंने आपको खुद वीडियो के माध्यम से शेयर किया था कि बाय करके चल सकती हो, और वहाँ पर भी मैंने आपको ये बोला था कि 2% का रूल को फॉलो कर लो, ठीक है। अगर आपने 2000 रुपये उस समय लगाया होता 30-35 पैसे में, तो वो आपका ऑलमोस्ट आज की डेट में 6-7 हज़ार रुपये हो जाता। क्यों हो जाता? स्टॉक ने एक रुपये चालीस पैसे का हाई लगाया है। और मैंने आपको एक तरीका बता रखा है कि भैया आपको अपना जो भी आपकी कैपिटल है, मान लो अगर आपने इसको 34 पैसे 35 पैसे में एवरेज बाई किया था, ठीक है, तो आपने जैसे स्टॉक में अपना सौ, सौ परसेंट का रिटर्न दिखा आपको, 100% का बुक्स में, अपना कैपिटल विड्रॉ कर लो और उस कैपिटल को दूसरे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कर लो। बहुत सारे लोग कहते हैं सर आप तो बहुत सारे पेनी स्टॉक देते हैं, हमारे पास तो इतना पैसा है ही नहीं। अरे भाई पैसा नहीं, दिमाग लगाओ, दिमाग, ठीक है। इस स्टॉक से पैसा निकाला आपने, इस स्टॉक से, इस स्टॉक से पैसा निकाल के दूसरे पेनी स्टॉक में लगा दो, ठीक है, ये होता दिमाग, ठीक है। आपका पैसा ब्लॉक कभी होगा ही नहीं, ठीक है। अब जो इस, इस स्टॉक में आपका जो प्रॉफिट है उसको रहने दो, किस टारगेट के लिए, जब तक stock market चल रही है तब तक रहने दो। क्या पता ये स्टॉक 100 रुपये के टारगेट दिखा दे, क्या पता 200 के दिखा दे, क्यों दिखा देगा? अरे भाई बुक्स में स्टॉक ने प्रॉफिट दिया है दिसंबर क्वार्टर में, कभी सोचा था ये कंपनी बुक्स में दिसंबर क्वार्टर में ढाई करोड़ का प्रॉफिट दिखाएगी। मैंने तो कभी सोचा नहीं था, लेकिन भाई इसने करके दिखाया है। मैं भी आपको दिखाऊंगा ना रिजल्ट, तब आप देखना खुद, तब आप बोलना कि मैं क्या आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो भाई सपोर्ट के हिसाब से ये एक सपोर्ट एरिया बनता है बेस। अब आप खुद देख लो कि सपोर्ट बनता है नहीं बनता, और नीचे कमेंट करके आप बता देना कि हाँ ये बनता है नहीं बनता है, ठीक है भाई। तो मेरे हिसाब से भाई सपोर्ट एरिया डेफिनेटली आप चेकआउट और देख सकते हो कि सपोर्ट एरिया है। अब बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल के बारे में, कंपनी करती क्या है, तो देख लो एक बार वो भी। तो दोस्तों आप देख सकते हो Pmcfin Corp Ltd मैंने खोल रखा है, ठीक है। ये एक तरह की नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है, जैसे आपका बजाज फाइनेंस है, ठीक है। बात करते हैं कंपनी के बारे में, बीएसई में लिस्टेड कंपनी है, बीएसई का पेनी स्टॉक है, 49 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, ठीक है। और अगर बात करते हैं कंपनी के और बारे में, दोस्तों देख सकते हो company is almost debt free company, ठीक है। नामात्र कर्जा जो अभी के अभी दे सकती है और अपने बुक से काफ़ी सस्ते में आपको मिल रही है, और कंपनी लगातार आपको प्रॉफिट दे रही है। देख सकते हो ये लिखा हुआ बहुत क्लियर लिखा है, रिपीटेड प्रॉफिट, ठीक है भाई। अगर बात करते हैं कंपनी का स्टॉक इतना नीचे क्यों गिरा, अब बहुत क्लियर रीजन है, सेल्स में कम में डाउन, सेल्स में पूरा सेल्स ग्रोथ देखी गई, इससे नीचे गिर गया, ठीक है। अगर सेल्स में रिकवरी आएगी तो डेफिनेटली स्टॉक ऊपर जा सकता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कंपनी के प्रॉफिट्स दिसंबर क्वार्टर के। तो आप देख सकते हो कंपनी ने ढाई करोड़ की सेल्स दिखाई है बुक्स में दिसंबर क्वार्टर में, ढाई करोड़ की, 2.73 करोड़। और जो नेट इनकम बन के आता है आप देख सकते हो, नेट प्रॉफिट आप बोल सकते हो 2.40 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट दिखाया था बुक्स में। उससे पहले मात्र उनतालीस लाख का प्रॉफिट था। अगर आप प्रॉफिट का जंप देखोगे तो कितना हुआ है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सात से आठ गुना हुआ है जंप, ठीक है, सात से आठ गुना। अर्निंग पर शेयर भी लगातार बढ़ रहा है। बस अब देखना ये है कि भाई जो इस बार का प्रॉफिट है ना, मतलब ये जो अभी जो क्वार्टर गया है, अगर ये इस पर अच्छे रिजल्ट दे देती है तो भाई डेफिनेटली ये स्टॉक ना आपको बहुत जल्द दस रुपये के टारगेट भी दिखा सकता है। अगर इसने जो भी नेक्स्ट क्वार्टर है इसमें आउट परफॉर्म कर दिया, सेम अगर रिजल्ट्स दिखा दिए, डेफिनेटली भाई ये आउट परफॉर्म कर सकता है, ठीक है भाई। अब देखना होगा कि ये आउट परफॉर्म करता है या नहीं करता है। बाकी अगर बात करता हूँ उसके ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस की, तो आप देखते हो स्क्रीन में सेल्स इसकी नीचे पहले तो ठीक थी, गिरी थी, फिर अब दोबारा रिकवरी आना स्टार्ट हो गई है। अगर नेट इनकम की मैं बात करता हूँ तो दोस्तों देख सकते हो नेट प्रॉफिट कंपनी का लगातार एक प्रॉफिटेबल कंपनी है। ऐसी बात नहीं कि कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी है, company is a profitable company, ठीक है। ऐसी बात नहीं कि लॉस मेकिंग कंपनी है ना बाबा ना, ये प्रॉफिटेबल कंपनी है। बात करते हैं भैया किस किस का पैसा लगा, तो आपको रिजर्व दिखाता हूँ पहले, पैसे दिखाने से पहले। कंपनी के पास दोस्तों देख सकते हो कितना रिजर्व है, रिजर्व लगातार बढ़ रहा है, ठीक है। उन्नीस करोड़ के आसपास का रिजर्व हो चुका है, सात करोड़ का डेट है जो अभी के अभी दे सकती है। बात करते हैं किस किस का पैसा लगा है, तो पैसा दोस्तों आपको बताया प्रमोटर होल्डिंग ऑलमोस्ट इक्कीस परसेंट के आसपास, थोड़ी सी कमी है होल्डिंग में, लेकिन दोस्तों मजे वाली बात है कि एक रुपये का प्लेज नहीं है, प्लेज मतलब एक रुपये का शेयर गिर भी नहीं रखा है, बाकी होल्डिंग आपकी पब्लिक की है, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली मैंने जो देखा है Penny Stocks में कंपनी का अगर प्रॉफिट बढ़ रहे हैं तो डेफिनेटली अब जो उसके प्रमोटर्स है ना, ये होल्डिंग बाय करेंगे पब्लिक से। तो नेक्स्ट दो या तीन क्वार्टर में आपको देखने को मिलेगा जो ये होल्डिंग है पब्लिक की, ये नीचे जाती हुई दिखेगी और ये, ये प्रमोटर की होल्डिंग ऊपर जाती हुई दिखेगी। तो भाई अब आप खुद डिसाइड कर लो कि आपको इस पेनी स्टॉक को बाय करना है या नहीं करना है। मेरे हिसाब से भाई डेफिनेटली स्टॉक को बाय करना। पैंतीस पैसे मैंने खुद स्टॉक को बाय किया था, मैं शायद ना शायद बता रहा हूँ, मैं शायद बोल रहा हूँ, मैं 85 पैसे में स्टॉक को दोबारा बाय करूँगा, ठीक है। और मैं अगर गलत नहीं हूँ ना, ये स्टॉक आपको पाँच रुपये के टारगेट तो आराम से दिखाएगा अगर मैं गलत नहीं हूँ, ठीक है। लेकिन भाई कभी भी ब्लाइंडली फॉलो मत करना, बातों में मत जाना, हमेशा मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना। जो दो परसेंट का रूल बताया ना भाई, उसको फॉलो कर लो, ज़िंदगी बदल जाएगी। स्टॉक मार्केट में तेज़ी कुछ नहीं, तेज़ी मतलब जल्दीबाजी कुछ नहीं है, यहाँ पर वेट करना पड़ता है, ठीक है। जो भी मैं आपको अभी ज्ञान दे रहा हूँ ना, ये बहुत चीज़ें लॉस करने के बाद सीखा है, ठीक है। पैंतीस पैसे में बोला था, लोगों को विश्वास नहीं हुआ। पचास पैसे में बोला था, लोगों को तब भी विश्वास नहीं हुआ। साठ पैसे में बोला तब भी विश्वास नहीं हुआ। अब अस्सी पैसे आया तब मैं बोल रहा हूँ तो शायद अब विश्वास हो जाए। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रखो, Pmcfin Corp Share। अगर आपने ऊपर के लेवल से बाय किया है एक रुपये तीस पैसे, एक रुपये बत्तीस पैसे, तो मैं बोल देना चाहता हूँ आपने वहाँ बाय क्यों किया। मैं तो स्टॉक में आपको बोल रहा हूँ कि अस्सी पैसे में, पैंतीस पैसे में, चालीस पैसे में। अब आप अगर मेरा वीडियो लेट देख रहे हो तो गलती आपकी है ना, आप लेट, आपको वीडियो लेट मिला है, मैंने तो अपना काम निभाया ना, मैंने जो प्राइस में आपको बोला गया है उसमें लेने का प्रयास करूँ ना, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको मिलता नहीं, मिलता है, लेकिन लोगों को जल्दी होती है। मैंने बोला जल्दी होती है, जल्दी नहीं करना है, आपको वेट करना है। हमेशा स्टॉक मार्केट में एक चीज़ का ध्यान रख लो, ठीक है, आपको चेज़ नहीं करना है स्टॉक को, चेज़ नहीं करना है, आपको वेट करना है, अपॉर्चुनिटी का वेट करना है। अगर आपने ये सीख लिया ना तो डेफिनेटली आप स्टॉक मार्केट के किंग बन सकते हो नेक्स्ट दस से बीस सालों में, ठीक है भाई। तो भाई चलो डेफिनेटली Pmcfin Corp Share को रडार में रखो। एट्टी, अस्सी पैसे के आसपास का सपोर्ट एरिया डेफिनेटली आपसे बाउंस बैक कर सकता है। बाकी देखते हैं क्या होता है, है ना। चलो भाई गुड नाइट। तो ये था भाई आपका best penny stock to buy now below one rupee जो बीएसई में ट्रेड कर रहा है। अच्छा लगा तो वीडियो शेयर कर देना, अगर संडे को क्लास चाहिए आपको तो, है ना। चलो बाय।